नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल diet & fitness में। मैं हूँ डाइटिशियन आकांक्षा। आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि कीमोथेरेपी के बाद कौन सा आहार लेना चाहिए। तो दोस्तों, कैंसर एक ऐसी बीमारी है कि जिसका नाम सुनते ही बहुत सारे लोग डर जाते हैं, जो कि जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बीमारी है ये। और आप में से बहुत सारे लोगों को ये भी पता होगा कि कीमोथेरेपी ये एक ऐसी उपचार पद्धति है जो कि कैंसर के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती है। कीमोथेरेपी के अंदर बहुत सारी मेडिसिन्स, बहुत सारी औषधियों का इस्तेमाल किया जाता है जो कि कैंसर के सेल्स का विकास जो होता है, ग्रोथ जो होती है, उसे रोकते हैं। तो इस कीमोथेरेपी का शरीर पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, अच्छे असर के साथ साथ, यानी कि क्योंकि वो एक ट्रीटमेंट है तो उसका अच्छा असर जो है उसी के साथ साथ उसके कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, क्योंकि इतनी सारी दवाइयाँ देते हैं तो जाहिर सी बात है थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट्स भी उसके होंगे, जैसे कि भूख कम लगती है मरीज़ को। तो ऐसी इसी कारण उनका जो आहार होता है वो सही होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, ताकि उनकी जो भी ट्रीटमेंट चल रही है, जो भी उपचार पद्धति चल रही है, उसे उनका आहार सपोर्ट दे और अच्छे से जो भी दवाइयाँ असर करती है उस असर के लिए जो आहार होता है वो अच्छे से मदद करे। उसी के साथ साथ इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति अच्छी होना भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो ऐसा आहार हो जो इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करे। तो जैसे कैलोरीज के साथ साथ पोषक तत्वों से भी आहार भरपूर होना चाहिए, ताकि मरीज़ को जो ट्रीटमेंट है वो लेने के लिए भी अच्छा लगे और जो साइड इफ़ेक्ट्स है वो भी थोड़े कम हो। और एक ज़रूरी बात यहाँ पे हो जाती है कि वज़न बहुत ही ज़्यादा मात्रा में और बहुत ही रैपिडली कम होता है कैंसर के मरीज़ों का। तो वज़न बनाए रखने में, वज़न अच्छा रखने के लिए भी आहार मदद करेगा। तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि ऐसा कौन सा आहार है जो कीमोथेरेपी के बाद मरीज़ को देना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी ऐसी जो अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहती है वो सारी वीडियोस आप तक पहुंच जाएगी। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोटीन की। तो प्रोटीन जो होता है वो हमारे शरीर को वैसे भी आवश्यक होता है बहुत ही अच्छी मात्रा में, लेकिन कीमो के पेशेंट्स को खास तौर पे अगर हम देखें तो जो सेल्स की मरम्मत होती है, हमारे जो बॉडी के सेल्स होते हैं, जो कोशिकाएं होती है, उनके रिपेयर के लिए ये बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। साथ ही साथ कीमो के बाद जो संक्रमण का खतरा होता है, इन्फेक्शंस का खतरा होता है, उसे कम करने के लिए भी प्रोटीन आवश्यक है आहार में होना। तो इसलिए कीमो की ट्रीटमेंट चालू करने से पहले ही एक अच्छा और एक प्रोटीन युक्त आहार चालू कर देना चाहिए मरीज़ को। जैसे कि दाल है अलग-अलग प्रकार की, या फिर दूध और दूध के पदार्थ है, या फिर अंडे है, सोया है, पनीर है, ऐसे अलग-अलग पदार्थों का समावेश आहार में कर देना चाहिए। इन सारे पदार्थों के साथ साथ सूखा मेवा भी एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है। बहुत ही अच्छी मात्रा में शरीर को प्रोटीन और हेल्दी फैट्स भी देता है, तो सूखा मेवा भी लेना चालू कर सकते हो। लेकिन चिकन और मछली की जब भी बात आती है तो वो भी आहार में आप ज़रूर दे सकते हो, लेकिन वो ज़्यादा मसालेदार नहीं होना चाहिए, ज़्यादा तला हुआ नहीं होना चाहिए। टेस्ट के लिए अच्छा होता है तो टेस्ट के लिए और प्रोटीन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो वो आप ज़रूर दे सकते हो, लेकिन जितना हो सके घर पे बना हुआ और कम मसालों में बना हुआ होना चाहिए। दूसरा पदार्थ है फल और सब्जियां। तो ताज़े-ताज़े फल और सब्जियां जो होती है वो फाइबर, विटामिन्स और मिनरल्स का भंडार होती है। तो इसीलिए कैंसर के मरीज़ के आहार में या फिर कीमोथेरेपी के बाद अगर हम देखें तो ताज़े फल और सब्जियों का समावेश भी ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें जो फाइबर होता है, बहुत बार कब्ज़ की समस्या आ जाती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या आ जाती है मरीज़ को, तो उसके लिए भी जो फल और सब्जियों से फाइबर मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। और इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए भी ये सारे विटामिन्स और मिनरल्स जो है वो आवश्यक है। तो इसीलिए अलग-अलग प्रकार के फलों का, सब्जियों का समावेश करना चाहिए। खासतौर पे विटामिन सी और विटामिन ए है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स माने जाते हैं और फ्री रेडिकल्स की वजह से जो नुकसान होता है उसे कम करने के लिए ये मदद करते हैं। तो इसीलिए ऐसे फलों का सेवन भी ज़रूर करना चाहिए। संतरा, मौसम्बी, अमरूद, केला, ऐसे अलग-अलग प्रकार के फल आप दे सकते हो। ज़्यादा ताकतवर बनने के लिए भी ये मदद करेंगे। और एक समस्या जो हो जाती है, क्योंकि इतनी सारी दवाइयाँ होती है तो नौशिया यानी कि वॉमिटिंग या फिर उल्टी जैसा लगता है कभी-कभार मरीज़ को, तो ऐसी समस्या के लिए भी अगर जो खट्टे फल होते हैं, रसीले फल होते हैं, ऐसे फल दे सकते हो, फलों के रस दे सकते हो, या फिर सब्जी के सूप अगर बना के देते हो तो वो पोषण से भी भरा रहता है और उल्टी की समस्या से राहत देने के लिए भी मदद करता है। अब बात करते हैं ओमेगा थ्री फैटी एसिड की। बादाम और अखरोट जैसा सूखा मेवा है या फिर मछली है, अंडे है, ऐसे पदार्थों से शरीर को बहुत अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मिलते हैं, जो कि काफ़ी मददगार साबित होते हैं यहाँ पे, क्योंकि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छी मात्रा में पोषण भी देते हैं और ये पाचन के लिए हल्का भी होता है। तो इसीलिए कीमोथेरेपी के बाद ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का समावेश होना आहार में बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। ख़ास तौर पे जब भी कैंसर की बात होती है तो Omega three fatty acids और एंटीऑक्सीडेंट्स जो होते हैं हमारे, विटामिन ई है या फिर विटामिन सी है, ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स का और ओमेगा थ्री का समावेश आहार में होना काफ़ी आवश्यक है, क्योंकि ये शरीर को अंदर से मजबूत बनाने के लिए मदद करता है और कैंसर की जो ट्रीटमेंट है उसके साइड इफ़ेक्ट्स कम करने के लिए, जल्दी रिकवरी करने के लिए या फिर बाकी के जो भी परेशानियां होती है उन्हें कम करने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। अगला पोषक तत्व हम देखेंगे जो कि है आयरन। कैंसर के मरीजों के लिए जिनकी कीमोथेरेपी की ट्रीटमेंट चल रही है उनके लिए आयरन भी अपने आहार में होना काफ़ी आवश्यक है। तो इसलिए हलीम है या फिर पालक है, अलग-अलग हरी पत्तेदार सब्जियां जो होती है, इनका समावेश आहार में बहुत ही अच्छी मात्रा में करना है, क्योंकि आयरन की कमी अगर होती है तो अनीमिया का जो संभावना होती है वो बढ़ सकती है और फिर बहुत ही ज़्यादा जो थकान या फिर कमज़ोरी महसूस होती है वो इसी के कारण होती है। इसीलिए आहार में अच्छी मात्रा में आयरन और आयरन के अब्जॉर्प्शन के लिए विटामिन सी होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। रोज़ के आहार में अगर पोहा है या फिर ब्राउन राइस है, ऐसे पदार्थों का भी आप अगर समावेश करते हो तो भी आयरन के लेवल्स अच्छे रखने के लिए मदद करेगा और थकान और कमज़ोरी को ये दूर करेगा। इन सारे पोषक तत्वों के साथ-साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि मरीज़ को ज़्यादा नमक युक्त या फिर ज़्यादा शक्कर युक्त पदार्थ है, ज़्यादा बाहर का है, तला हुआ है, ऐसे सारे पदार्थ नहीं देने हैं। जितना हो सके उतना घर का खाना है और एक स्वस्थ और संतुलित आहार जिसे हम कहते हैं वो मरीज़ को देना है। आहार में छाछ, पुदीना या फिर सब्जा ऐसे पदार्थों का समावेश करते हो तो बहुत ही ज़्यादा ये पाचन के लिए मदद करते हैं, साथ ही साथ शरीर को ठंडक भी देते हैं, क्योंकि कीमोथेरेपी के दौरान जो सारी मेडिसिन्स रहती है, सारी दवाइयाँ रहती है, उसके कारण शरीर में हीट भी बहुत ज़्यादा होती है। तो इसीलिए उस हीट को कम करने के लिए सब्जा है या फिर छाछ है, पुदीना है, ऐसे पदार्थों का समावेश करना चाहिए। और एक बात मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि जो कीमोथेरेपी के पेशेंट्स होते हैं उन्हें कच्चा जो है या फिर जो बिना पका हुआ पदार्थ होता है वो नहीं देना है। कोई भी सब्जी है या फिर कोई भी अगर आप चीज़ देते हो तो अच्छे से पका के देनी है, क्योंकि कच्चा खाने से इन्फेक्शन की जो संभावना होती है वो बढ़ती है। इसीलिए डॉक्टर सलाह देते हैं कि न्यूट्रोपेनिक डाइट जिसे हम कहते हैं उस पे ये डाल देते हैं ताकि कोई भी चीज़ कच्ची नहीं जाती है। लेकिन पेशेंट की जो हालात है, जैसे उनकी रिपोर्ट है, उसके हिसाब से ये ज़्यादा तय होता है कि कैसे आहार लेना है। तो कभी-कभार कुछ सलाद है या फिर फल जो है वो कच्चे खाने के लिए अलाउ करते हैं डॉक्टर, लेकिन ऐसे समय पे फिर वो अच्छे से धो के, अगर हो सके तो थोड़ा-सा गर्म पानी में धो के वैसे पेशेंट को आप दे सकते हो।
तो इन सारे पोषक तत्वों के साथ जैसे मैंने बताया, आहार स्वस्थ और संतुलित होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो ऐसा हेल्दी डाइट देना चाहिए कीमोथेरेपी के बाद पेशेंट को, और थोड़े थोड़े समय के बाद खाना देना चाहिए, क्योंकि एक ही समय पे बहुत ज़्यादा अगर आप दे देते हो खाना तो उनसे वो जाता नहीं है या फिर उल्टी की जो संभावना होती है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उसे कम करने के लिए फिर थोड़े थोड़े समय बाद थोड़ा थोड़ा अंतर रख के ऐसे खाना उन्हें देना है आपको, ताकि उनके अंदर जो भी खाना वो खाते हैं वो पचने के लिए समय मिले और फिर ऐसे ही धीरे धीरे जाके उनका जो food का इंटेक है, food की जो मात्रा है वो भी बढ़ेगी और उनका वज़न बढ़ने के लिए भी मदद होगी। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। I hope कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें और अगर आपको कुछ सवाल है तो वो भी आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हो। और आप ऐसे कौन से कौन से और विषयों के ऊपर वीडियोस देखना चाहते हो ये भी आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हो। तो मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।